आप देख रहे हैं 24 बाली होंडा की निवली लॉंच SP160 का डवल डिस्क E20 OD2 वाला टॉप वाला मॉडल इसमें X-Plate 160 से क्या कै चीजें अलग मिलती हैं, क्या कै एडवांस फीचर्स आपको मिलते हैं, माइलेज, टॉप स्पीड और इसके सभी मॉडल की डेटेल में अनुरू के उपर में SP का क्रोम में 3D में लोगो है, और काउल के उपर में 160 का स्टिकर दिया गया है, वाइट कलर में, बाकी होंडा का क्रोम का जो लोगो है वो 3D में दिया गया है, काउल के उपर में, और यह जो कलर है, इस कलर का नाम है, परल, स्पार्टन, रेड कलर, टोटल 6 कलर option में यह बाइक अब आपको मिल जाती है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा gray color मिलता है जिसमें minor से चमकीले particle आपको नजर आने वाले हैं जो कि glossy fringe में दिया गया है बाकी यहाँ पर आपको black color और white color के graphics की strip आपको मिल जाती है जो की दिखने में काफी अच्छी लग रही है यह जो पाट है इसमें थोड़ा सा air vent मिल जाता है जो की plastic body का है और यह जो काउल वाला हिससा है यह भी आपको पूरा plastic body का मिल जाता है कहीं भी आपको metal बगएर नहीं मिलेगा पूरानी वाली X-Plate आती थी उससे टोटल अलग दिया गया है उपर वाला जो टेंक का इससा यह भी plastic body का मिलता है और यहां पर A20 का sticker दिया गया है इसमें 12 लीटर का petrol tank आपको मिलता है एक चीज मैं आपको दिखा देता हूँ चाबी यहां पर आपको होंडा की ब्रांटिंग के साथ नॉन बेव की आपको मिल जाती है सिंबल सी और एक चीज आप देखेंगे यहां पर अगर अंदर में बारिस में पानी भड़ जाता है तो पेट्रोल टंकी में पानी जो है वो अंदर नहीं जाएगा क्योंकि यहां पर एक होल दे रगा है इस होल के द्वारा जो पानी है वो सीधा का सीधा नीचे निकल जाएगा पाइप के तुरू जो पाइप है वो मैं आपको लास्ट में दखा दूँगा बढ़ेगा सबसे पहले आप इसके एक्जोस्ट के साउंड को सुनें यहां की नया इंजन है यहां पर turn indicator, gear neutral indicator, यहां पर आपको check engine और headlight और ABS की warning light आपको मिल जाती है नीचे में आपको मिल जाता है RPM meter इसी के just center में आपको मिलता है gear position indicator नीचे में fuel gauge मिल जाता है यहाँ पर आपको Odo Meter मिल जाता है, Trimeter मिल जाता है, Voltage Meter मिल जाता है, Speedometer मिल जाता है, उपर में आपको गाड़ी मिल जाती है बागी इसमें आपको Bluetooth Connectivity आपको नहीं मिलती है, वो सिर्फ आपको 300R में देखने को मिलेगी और इसमें आपको Real Mileage Indicator मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको Range बागए रहा, देखने को नहीं मिलेगी लेकिन जो Features हैं, वो इसके साब से काफी ज़्यादा Advance दिये गए हैं Top Speed की बात करूं, तो 118 किलमेटर प्रते गंडे गया असपास इसमें आपको Top Speed मिल जाती है बाकी जो Safety भी आपको काफी अच्छी मिल जाते हैं, अगर आप इसको 70-80 से उपर में चलाते हैं, तो थोड़ा सा Safe Feel करेंगे बाकी इसमें Service Reminder आपको मिल जाएगा, और Mileage भी आपको 45-50 के बीच में देने वाली है बाकी यहाँ पर आपको Passing Upper Dipper, Indicator और Horn जो Clutch है वो भी काफी Light है, तो यहाँ पर सब कुछ आपको वही SP-125 बाला मिल जाता है, बारेंड भी आपको Plastic Body के मिल जाता है और यहाँ पर आपको Engine के लिचे में Hazard का Button मिल जाता है, जो कि इसका Plus Point बाकी जो Grip बगर है, वो भी आपको SP-125 बाली मिलते है, जो की काफी Comfortable है, डेली Commute करने के साब से Seat Comfort की बात कर लेते हैं, तो वाई, Seat यहाँ पर आपको पुरानी वाली जो X-Blade थी, उससे काफी अच्छी है, आपको मिल जाती है, जो की काफी लंबी चोड़ी है, अदर की Form भी काफी ज़्यादा मुलाइम है, उस Bike के Comple Region में, इसमें आपको काफी चोड़ी Seat मिलती है, 796 mm की Seat मिलती है, जो की X-Blade से 1 mm ज़्यादा है, पीछे में आपको 220 mm की Disc आपको मिल जाती है, जैसा की Top Model है, पीछे में ABS आपको नहीं मिलता है, बॉक्स बाला Swing Arm आपको मिल जाता है, अगर इसमें ABS होता था, काफी अचा रहा था, पीछे में 130, 70, 70 प्रोफाल का Tubeless Tear Monoshock Adjustable Hydraulic वाला Suspension जो की आप Adjustment भी कर सकते हैं, यह गंदा बगारा ना हो, तो यहाँ पर एक Mud Flap का इस्तमाल किया गया है, जिससे कीचर बगारा इसमें ना भरे, एक्जोस्ट अगर आप देखेंगे तो यह काफी जादा लंबा है, काफी उंचा है, तो पानी बगारा ज प्लास्टिक का यूज किया गया है, और यह जो राइडर वाले footpacks हैं, यह भी आपको foldable मिलते हैं, जो की थोड़े से पीछे की तरफ दिये गया है, और यह है वाइस का brake pad का lever, जो की थोड़ा सा छोटा है, कि कि स्टार्ट यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से मिल जाता है, जो की इसका plus point है, होंडा की branding है, 117 mm की ground clearance आपको मिलते हैं, जो की X blade से काफी जाता है, और यहाँ पर जो engine guard आप देख रहे हैं, यह आपको metal body का मिलता है, जो की plastic body का नहीं है, और यह catalytic inverter भी आपको पूरा का पूरा cover मिलता है, उपर में oxygen sensor दिया गया है, इसमें आपको मिल 162 cc का air cooled forest rock BS6 fi engine, जो 13.46 PS की max power देता है, 14.58 mm का torque पैदा करता है, तो X blade के मकाबले इसमें जो power है, वो 0.4 mm की कम मिलती है, और जो torque है, वो 0.2 mm का कम कर दिया गया है, X blade bike के मकाबले, तो इस bike के friend में आपको single channel ABS मिलता है, 276 mm diameter की disc brake यहाँ पर आपको मिल जाती है, यह है इसक के caliber मिल जाते है, तो इसकी safety है, वो 90 तक आपको काफी अची मिल जाती, reflector front में telescopic suspension आपको मिलते है, जो की black color में है, ABS की branding है, आगे वाला जो mudguard है, वो पुरानी वाली X blade से total अलग है, जो की काफी लंबा चोड़ा है, बिल्डू का लीड़ी भी काफी अची है, आगे वाला जो tire app आपको 80, 170 profile का मिलता है, जो की same का same आपको मिल जाता है, वही वाला जो आपको पुरानी वाली X blade में भी इसी profile का tubeless tire मिलता था, 17 इंच का alloy है, और बाकी front portion की बात करें, तो engine को मैं start कर देता हूं, बाइक की जो headlight है, वो SP 125 जैसे ही दी गई है, और X blade की उतनी ज्याद अच्छी नहीं थी, और यहाँ पर halogen वाली turn indicator मिल जाते हैं, बेद हैजार के साथ, ऊपर में आपको SP 125 जैसा wind screen मिलता है, नीचे में Honda की ब्रांटिंग है, split LED headlight आपको मिल जाते है, लेकिन एक चीज में आपको बता देता हूं, जो X blade आती थी, उसकी जो headlight थी, उतको बहु मिल जाते हैं, लेकिन power और जो torque है, वो थोड़ा सा कम मिल जाता है, पीछे की तरफ चलते हैं, तो single piece grab handle है, और जो tail head है, वो भी आपको X blade जैसे ही मिलती है, H shape में, और पिछला जो portion है, वो उतना जाता है, इस bike का खास दिया नहीं गया है, X blade bike से इस bike का वज़न 3 kg कम कर दिय इसकी लंबाई है, 2061 mm, इसकी height है 1113 mm, और इसका वज़न है 141 kg, जो की 3 kg हलकी है, X blade bike से, यहाँ पर आपको pair रखने के लिए जगे मिल जाती है, जो की साधी कार दिया गए, जो की company fitted आपको मिल जाता है, यहाँ पर भी आपको adjustable foot packs मिल जाते हैं, और जो chain set cover आपको open मिलता है और यहाँ पर आपको seal वाली chain मिल जाती है, जो की बहुत जल्दी गंदी नहीं होती है, कम से कम 4,000 km के बादी आपको service करानी है, तो इसमें एक तरह का oil लगा हुआ है, जो इसकी chain को उतनी जल्दी दूल मिटी से गंदा नहीं होने देता है, एक चीज आप ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो chain है, आपको कम से कम एक इंच आपको लूज रखनी है, जिससे chain में कोई भी दिक्कत वगएरा ना है और ना जल्दी खरावो, और कभी भी chain आपको petrol से साफ नहीं करनी है, इसके लिए chain cleaner अलग से आता है, और box वाला rectangular swingarm आपको मिल जाता है, gear आपको इसमें पाइप दे रखें, एक petrol का है, दूसरा इसका पानी का है, जो कि नीचे की साइड में इसी पाइप के द्वारा निकल जाता है, नीचे में side stand engine guard up sensor का features दिया गया है, एक चीज़ मेरे को best लग देगा है, हॉंडा की इन बाइकों में आपको बहुत ज़्यादा डेड़ दो ल पिस्क में इस बाइक की एक सोरूम कीमत है, एक लाग सत्र एर पांसौर रुपे अन रोड कीमत है, एक लाग ब्याली से आर आट सो बामन रुपे, ये अन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको बताई है, क्लाउड नाइन, हॉंडा, टू वीलर, सोरूम, जैस्तो, रोड, कॉलकता सोरूम की, अगर आप भी अपनी सीटी की अन रोड कीमत जानना चाहते हैं, तो कमेंट करें अपनी सीटी का नम में आपको रिपलाई करके बता दूँगा, वीडियो चल लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, और देवमडियार चैनल को सब्सक्राइब करें, थेंग करेंगे दोस्तों,